Realme Narzo 70 Pro को हम काफी दिनों से यूज कर रहे हैं और आज हम इस वीडियो के अंदर ट्राई करेंगे कि अगर आप इस स्मार्टफोन को खरीदना चाहते हो तो ये स्मार्टफोन आपके लिए सही है या नहीं है। क्योंकि दोस्तों जब भी हम इसके अनबॉक्सिंग वगैरह देखते हैं या फिर अनबॉक्सिंग करते हैं तो वहां पे तो ये स्मार्टफोन सही होते हैं, क्योंकि एकदम नया स्मार्टफोन होता है तो उसके अंदर कोई भी यहाँ पे दिक्कत नहीं है। पर दोस्तों जब हम इसको अच्छी तरह से चलाते हैं, इसके अंदर गेमिंग वगैरह टेस्ट करते हैं, काफी सारे ऐप्स वगैरह डालते हैं जिनको हम रियल लाइफ के अंदर यूज करते हैं, तभी तो इसका अच्छी तरह से पता चलता है कि ये आपके लिए मतलब सही है या नहीं। तो इसकी प्राइस आप देखोगे 20,000 रुपए है 8/128 की, और 1000 रुपए तक आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। तो इस वीडियो के अंदर हम यही डिस्कस करेंगे कि क्या अंडर 20 के आपको इसकी तरफ जाना चाहिए या फिर ऐसे बहुत सारे स्मार्टफोन हैं जो इसको टक्कर दे सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसकी डिजाइन को लेकर बात करेंगे। तो यहाँ पे इसकी डिजाइन दिखने में तो काफी प्रीमियम है। आप पीछे देखोगे यहाँ पे ग्लास दिया गया है। इस प्राइस के अंदर ना आपको बहुत कम स्मार्टफोन मिलते हैं जिनके अंदर आपको ग्लास मिलता है। नीचे की साइड में आपको मेट फिनिश मिलता है और ऊपर की साइड में आपको ग्लोसी मिलता है। और ऊपर की साइड में आप देखोगे यहाँ पे ऊपर फिंगर छपते हैं, नीचे की साइड में कोई भी फिंगर वगैरह नहीं छपेंगे। और जो कैमरा का मॉड्यूल है ना, ये जो Realme की 12 सीरीज है सेम वैसा ही है। और अगर इसके फ्रेम देखोगे ना, ये प्लास्टिक ही है पर थोड़ी शाइनी है। मुझे लगता है कि यार इसके ऊपर ना आपके जल्दी स्क्रैचेस वगैरह आ जाएंगे। और इसके फ्रेम के ऊपर काफी ज्यादा यहाँ पे फिंगर वगैरह भी छपते हैं। और ये ना एकदम यहाँ पे बॉक्सी डिजाइन के अंदर बनाया गया है, यानी कि हाथ के अंदर यहाँ पे थोड़ा सा चुभता है। मेरे हिसाब से पीछे से थोड़ा बहुत यहाँ पे कर्व्ड होता ना तो यार थोड़ा सा कंफर्टेबल फील होता हाथ के अंदर। पोर्ट्स एंड बटन देखोगे राइट साइड के अंदर आपको power button and volume button मिल जाते हैं। जो फिंगरप्रिंट है वो आपको डिस्प्ले के अंदर मिलने वाला है। नीचे की साइड में आपको स्पीकर मिलते हैं, नीचे की साइड में टाइप सी चार्जिंग पोर्ट, नीचे माइक के नीचे आपको सिम स्लॉट मिलता है, जिसके अंदर या तो आप दो सिम कार्ड डाल लो या फिर आप एक मेमोरी कार्ड एक सिम कार्ड भी डाल सकते हो। और दोस्तों एक चीज का ध्यान रखना है, नीचे आपका जो सिम स्लॉट और जो माइक का होल है ये दोनों पास पास में, मतलब पता नहीं चलेगा कि आप मतलब गलती से माइक वगैरह के अंदर मत डाल देना। काफी लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि भाई हमारे यहाँ पे गलती से इसके अंदर चला गया है। और लेफ्ट साइड के अंदर कुछ भी नहीं है। ऊपर की साइड में ना आपको 3.5 mm का जैक भी मिलता है। ये मुझे अच्छा लगा कि यार इसके अंदर ना 3.5 mm का जैक है, जबकि अभी के टाइम में आप किसी भी दूसरी ब्रांड की तरफ जाओगे वहां पर आपको ये 3.5 mm का जैक नहीं मिलेगा। ऊपर की साइड में आपको सेकेंड स्पीकर की ग्रिल मिलती है, यानी कि इसके अंदर आपको ड्यूल स्टेरियो के स्पीकर मिलने वाले हैं। ऊपर की साइड में यहाँ पे माइक मिलता है। और दोस्तों हमने इसके यहाँ पे स्पीकर को टेस्ट भी किया है तो साउंड भाई साहब बहुत ही कमाल की है, मतलब कानों में से चुभती नहीं है और काफी ज्यादा लाउड भी है। अगर इसका वेट देखोगे ना थोड़ा सा भारी महसूस होता है, क्योंकि 200 ग्राम का यहाँ पे पीछे ग्लास वगैरह दिया गया है तो थोड़ा सा भारी बनाया गया है। जबकि इसके अंदर ना आपको 5000 mAh की बैटरी है, काफी अच्छी चीज लगी मुझे। तो यहाँ पे 7 से 8 घंटे का बैकअप आपको आराम से मिल जाएगा। अगर आप नॉर्मल यूजेस करते हो तो दोस्तों आपके पूरे दिन आराम से चल जाएगी। पर दोस्तों आप हेवी टास्क में यानी कि पूरे दिन गेमिंग वगैरह ही करोगे तो दिन में एक बार चार्ज करना ही पड़ेगा। अच्छी बात यह कि यार इस प्राइस के अंदर आपको 67 वोल्ट का चार्जर मिलता है, जो कि ना आपके मोबाइल को काफी तेजी से चार्ज कर देगा। और इसके अंदर आपको फ्लैट डिस्प्ले मिलती है, क्योंकि काफी लोगों को ना यहाँ पे कर्व्ड डिस्प्ले पसंद नहीं है, फ्लैट डिस्प्ले थोड़ी सी ज्यादा अच्छी लगती है। और इसके बेजल और चिन देखोगे बहुत ही कम है और इसके अंदर आपको पंच होल डिस्प्ले मिलती है। तो जब भी आप कंटेंट देखोगे यानी कि मूवीज वगैरह तो आपको काफी ज्यादा मजा आएगा।
और YouTube वगैरह के अंदर ना आपको 4K का ऑप्शन मिल जाता है, पर दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा अटकने लग जाता है। हमने यहाँ पे ट्राई किया और आपको पता होगा Realme के अंदर थोड़े से यहाँ पे पंची कलर है, यानी कि थोड़े कलर बूस्ट नजर आते हैं। तो आप जब भी देखो तो यहाँ पे 1460 के अंदर आप देख सकते हो, उसके अंदर आपको अच्छी क्वालिटी मिल जाएगी और वहां पर ना काफी ज्यादा आपके वीडियो वगैरह स्मूथ भी चलेगी। और इसकी साइज देखोगे ना तो 6.67 इंचेस है और फुल HD plus AMOLED display है और 120 Hz refresh rate है, 2000 निट्स की पीक ब्राइटनेस है। तो यहाँ पे ये नाम की नहीं है, हमने यहाँ पे धूप वगैरह के अंदर टेस्ट भी किया है तो यार ब्राइटनेस इसके ना काफी ज्यादा ब्राइट रहती है, यानी कि आप धूप वगैरह के अंदर आउटडोर के अंदर आपका काम ज्यादा पड़ता है ना, तो यार ब्राइटनेस तो इसकी बहुत ही कमाल की। चलिए बात करते हैं परफॉर्मेंस के बारे में कि अगर आप ना इसको यहाँ पे गेमिंग वगैरह के लिए वीडियो एडिटिंग वगैरह करना चाहते हो इसके अंदर, तो ये आपके लिए सही है या नहीं है। तो इसके अंदर आपको मिलता है MediaTek Dimensity 7050 processor जो कि 6 nm पर बेस्ड है। अगर ये 4 nm पर बेस्ड होता तो और भी मजा आता। और इसके अंदर आपको UFS 3.1 storage मिल रही है, ये अच्छी चीज लगी मुझे। LPDDR4X RAM है और अगर AnTuTu score वगैरह देखोगे तो 6 लाख प्लस आपको AnTuTu score देखने को मिल जाएंगे। अगर BGMI खेलते हो तो स्मूथ एंड एक्सट्रीम पर खेल सकते हो। हमने गेमिंग वगैरह भी यहाँ पे टेस्ट किया है। अगर आपको सिर्फ और सिर्फ गेमिंग के लिए ही स्मार्टफोन चाहिए तो अभी यहाँ पे काफी सारे स्मार्टफोन लॉन्च हो रखे हैं अंडर 20 के, जैसे कि Vivo T3, iQOO Z9 वगैरह, उनके अंदर आप थोड़ी बेटर गेमिंग कर सकते हो। हमने इन दोनों का कंपैरिजन वगैरह भी हमारे चैनल पर कर रखा है, आप जाकर देख सकते हो। और दोस्तों यहाँ पे अच्छी चीज मुझे ये लगी कि इसके अंदर ना आपके पास कोई भी ब्लोटवेयर्स वगैरह, कोई भी एक्स्ट्रा ऐप वगैरह नहीं है। सिर्फ यहाँ पे 2-3 ऐप ही है जो कि आपके काम के हैं, जैसे कि स्नैपचैट वगैरह, और कोई भी एक्स्ट्रा ऐप इसके अंदर नहीं है। और out of the box Android 14 मिलता है। और यहाँ पे Realme ने कहा है कि 2 साल के आपको सिक्योरिटी अपडेट और 3 साल के मेजर अपडेट्स देखने को मिलेंगे। यानी कि यहाँ पे अभी Android 14 है तो Android 15 और Android 16 इसके अंदर आपको मिल जाएगा। तो यार इस प्राइस के हिसाब से इसका प्रोसेसर देखोगे तो अच्छा है, क्योंकि ओवरऑल चीजें अगर आपको चाहिए, अगर आप कभी कभार गेमिंग वगैरह करते हो तो ये प्रोसेसर अच्छा है। और अगर बात करें कैमरा के बारे में तो इसके पीछे आपको 3 कैमराज मिलते हैं। जो मेन कैमरा है 50 मेगापिक्सल का, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर है जिसका कोई ज्यादा यूजेज नहीं है, और जो फ्रंट कैमरा है वो है 16 मेगापिक्सल। तो यार दोस्तों हमने यहाँ पे काफी सारी फोटोज क्लिक किया, आप देख सकते हो यहाँ पे पोर्ट्रेट वगैरह के अंदर, सेल्फी वगैरह के अंदर काफी अच्छी फोटोज निकल कर आ जाती है। और आपको पता होगा यार इसके अंदर ना थोड़े पंची कलर मिलते हैं, कलर थोड़ा सा बूस्ट मिलता है। अगर आपको Narzo 70 Pro का फुल कैमरा टेस्ट चाहिए तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हो, हमने यहाँ पे फुल डिटेल के अंदर इसका कैमरा टेस्ट कर रखा है। वहां पर आपको और भी अच्छे से पता चल जाएगा कि अगर आप इसको सिर्फ और सिर्फ कैमरा के लिए खरीदना चाहते हो तो वहां पर आपका जो कंफ्यूजन है वो क्लियर हो जाएगा। और अगर वीडियो की बात करूं तो आप बैक कैमरा से ना 4K 30 FPS पर रिकॉर्ड कर सकते हो। फ्रंट कैमरा के अंदर आप 1080 30 FPS पर ही रिकॉर्ड कर पाओगे। और अगर बोके वगैरह के अंदर वीडियो बनाना चाहो वहां पर भी बना सकते हो, पर वहां पर आप 720 30 FPS के अंदर ही बना पाओगे। दोस्तों हमने जो इस स्मार्टफोन के अंदर देखा वो हमने आपको बता दिया है। अगर आपका कंफ्यूजन अभी भी क्लियर नहीं हुआ है तो मैं आपका कंफ्यूजन क्लियर कर देता हूं। तो देखिए यहाँ पे डिजाइन अगर आपको मतलब कुछ इस तरह की डिजाइन आपको पसंद है तो डिजाइन के अंदर आपको कोई भी शिकायत नहीं मिलेगी। और हाँ, जब भी आप रखो इसको तो कवर के अंदर ही रखना, क्योंकि यहाँ पे पीछे ग्लास है तो यहाँ पे टूटने के चांसेस ज्यादा है।
तो यहाँ पे कवर के अंदर ही रखना है, जो कि आपको बॉक्स वगैरह के अंदर मिल जाता है। तो यार ये अच्छी चीज है कि चार्जर वगैरह कवर वगैरह सब कुछ आपको बॉक्स के अंदर मिल जाता है। और डिस्प्ले की बात करें तो डिस्प्ले मुझे ठीक लगी। अगर आपको पंची कलर यहाँ पे ज्यादा पसंद नहीं, आपको एकदम नेचुरल चाहिए तो आप दूसरी ब्रांड की तरफ जा सकते हो, पर इसके अंदर थोड़े से मैंने कहा कि कलर बूस्ट नजर आते हैं। और यहाँ पे बैटरी और चार्जर के अंदर कोई भी शिकायत नहीं है। प्रोसेसर भी इस प्राइस के हिसाब से आप देखोगे ठीक है, पर मैंने कहा कि अगर सिर्फ और सिर्फ गेमिंग के लिए चाहिए तो आप दूसरी ब्रांड की तरफ जा सकते हो। और कैमरा भी दोस्तों यहाँ पे ठीक है, अगर आपको और भी डिटेल में चाहिए तो आप हमारा कैमरा टेस्ट का वीडियो देख सकते हो। तो यार दोस्तों अभी भी आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट में पूछ सकते हो। ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रही तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, और अगर चैनल पर पहली बार आए हो ना तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लो, ताकि आने वाले से कोई भी यूजफुल वीडियोज मिस ना कर पाऊँ। मिलता हूँ मैं आपसे ऐसी किसी नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।